हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 9th Maths 2 Geometry का Chapter 5, जिसका नाम है Quadrilaterals. हम लोग ने इसके पहले 4 Practice Set ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। आज हम लोग करेंगे इसका Practice Set 5.5। अगर आपको इसके पहले के वीडियोस देखने हैं तो यहाँ पे ऊपर आई में एक लिंक आएगा, वो लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो आपको 9th स्टैंडर्ड के Geometry के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में 9th के अलजेब्रा के भी सारे वीडियोस मिल जाएंगे। चलो शुरू करते हैं। तो 5.5 में जो कॉन्सेप्ट यूज हो रहा है उसका नाम है मिड पॉइंट थ्योरम। बहुत ही सिंपल सा थ्योरम है। थ्योरम बोलता है कि अगर एक ट्रायंगल आपको दे दिया, ठीक है, और वो ट्रायंगल में ये जो पॉइंट P है ना, ये AB का मिड पॉइंट है, ओके, और ये पॉइंट Q जो है वो AC का मिड पॉइंट है। अगर Q AC का मिड पॉइंट है मतलब ये टुकड़ा और ये टुकड़ा इक्वल, मिड पॉइंट मतलब दो इक्वल टुकड़े ना, और P अगर इसका मिड पॉइंट है तो ये टुकड़ा और ये टुकड़ा इक्वल, और आपने ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर दिया तो आपको PQ और BC के बीच में एक रिश्ता मिलता है। ये थ्योरम आपको वो बताता है। समझ में आया क्या है? आपको ऐसा फिगर दिया हुआ है, ठीक है, क्वेश्चन में, जहां पे ये दो इक्वल टुकड़े में डिवाइड हो रहा है और ये भी दो इक्वल टुकड़े में डिवाइड हो रहा है, और जो पॉइंट पे डिवाइड हो रहा है ना वो दोनों को ज्वाइन कर दिया, तो ये लाइन बनी PQ और ये BC तो ऑलरेडी था ही। तो अगर ऐसा हुआ तो PQ और BC में क्या रिश्ता है? ये वाला रिश्ता है। PQ becomes parallel to BC। आप बोलेंगे अरे वो तो क्लियरली दिख रहा है। अरे दिखने पे नहीं होता, होना चाहिए, ठीक है। तो PQ BC को पैरेलल हो जाता है एंड PQ का जो लेंथ है वो BC का हाफ होता है। अच्छा रिलेशनशिप है ना। देखो PQ BC को पैरेलल होता है और PQ का लेंथ BC से आधा होता है। बस ये यूज करके आपको कुछ क्वेश्चंस सॉल्व करने होंगे। ये मिड पॉइंट थ्योरम का कन्वर्स भी है, वो कन्वर्स जो थ्योरम है वो हम लोग इसके बाद करेंगे। पहले इसके ऊपर एक क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं मिड पॉइंट थ्योरम पे। ओके, क्या डेटा क्वेश्चन में दिया है वो ध्यान रखना। ये जो फिगर बनाया है ना, वही फिगर वैसा डेटा क्वेश्चन में दिया होगा। चलो एक काम करते हैं, ट्रायंगल को उल्टा सीधा करके देखते हैं कि आपको कंफ्यूजन होता है कि नहीं। यहाँ पे देख लो, ये ट्रायंगल को मैंने ऐसे बना दिया और ये मिड पॉइंट यहाँ पे एम और एन ये वाले साइड्स के ले लिए। तो मिड पॉइंट थ्योरम क्या बोलता है कि मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर दो, फिर मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करके जो लाइन बनाना उसके और इसके बीच में रिश्ता बताता है, ठीक है। आपको क्वेश्चन में दिया हुआ ये टुकड़ा ये टुकड़ा इक्वल, ये टुकड़ा और ये टुकड़ा इक्वल, मतलब ये दोनों मिड पॉइंट है, दोनों को ज्वाइन कर दिया। ओके, अगर दोनों को ज्वाइन किया तो जो लाइन बना एम एन, ये क्यू आर को पैरेलल होगा एंड एम एन का जो लेंथ है वो क्यू आर का आधा होगा। तीसरा फिगर देख लो, इस तरफ ले लिया तो अगेन देखो क्वेश्चन में दिया है डी और ई मिड पॉइंट है, X D equal to D Y, मतलब ये दोनों इक्वल टुकड़े हैं, X E equal to E Z, मतलब ये दोनों टुकड़े भी इक्वल है, मतलब डी और ई मिड पॉइंट है, दोनों मिड पॉइंट को ज्वाइन करके एक लाइन बना डी ई। डी ई और YZ में क्या रिश्ता है? D E is parallel to Y Z and D E is half of Y Z.
कैसे भी फिगर बनाओ, ऐसे ऐसे या ऐसे, सेम रिश्ता आने वाला है। अगर मिड पॉइंट्स दोनों साइड का दिया है, दोनों को ज्वाइन किया तो ये रिश्ता आपको मिलेगा। रीजन आप क्या लिखेंगे, मिड पॉइंट थ्योरम। चलो एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इसके ऊपर। यहाँ पे Question 1 में दिया है, in figure 5.38 X Y Z are mid points of side A B, B C and A C. ये एक्स ए बी का मिड पॉइंट है, वाई बी सी का मिड पॉइंट है एंड जेड ए सी का मिड पॉइंट है। ठीक है, तो ये टुकड़े इक्वल है यहाँ पे। A B is equal to 5 centimetre, okay, आपको ए बी का लेंथ पता है 5, बी सी का लेंथ दिया हुआ है 11 और ए सी का लेंथ दिया हुआ है 9। आपको क्या पूछा है? आपको पूछा है length of X Y, Y Z and X Z. अच्छा, अभी क्वेश्चन में देखो ये दिया था कि ये मिड पॉइंट है एक्स इसका, फिर वाई इसका मिड पॉइंट है और जेड इसका मिड पॉइंट है। अभी आपको लेंथ फाइंड करने हैं ये XZ, YZ और XY का। ठीक है, तो चलो पहले देखते हैं एक्स वाई का लेंथ। ये दिख रहा है एक्स ये लाइन का मिड पॉइंट है, वाई ये लाइन का मिड पॉइंट है, ये दोनों मिड पॉइंट को ज्वाइन करके ये लाइन बन रहा है, है ना। तो आपको सिर्फ ये वाले लाइन एक्स वाई और ये जो नीचे ए सी है उसको देखना है। X Y will be parallel to A C, parallel का यहाँ पे कोई काम नहीं है इसलिए मैं नहीं लिखूंगा, बट एक और रिलेशन था कि एक्स वाई का जो लेंथ आएगा वो ए सी का आधा होगा। ये जो लाइन है इसका लेंथ ए सी का आधा होगा, तो ए सी अगर 9 है तो एक्स वाई कितना होगा, एक्स वाई आपको मिल जाएगा हाफ ऑफ 9, जो आ जाएगा 4.5। ओके, तो आपको एक्स वाई मिल गया। ठीक है, वैसे ही आप ये देख लो एक्स जेड, ये एक्स जेड एक्स और जेड को ज्वाइन कर रहा है जो ए बी और ए सी के मिड पॉइंट्स है, तो एक्स जेड और बी सी के बीच में क्या रिश्ता होगा, X Z will become half of B C. Reason क्या लिखेंगे, मिड पॉइंट थ्योरम। अगर बी सी 11 है तो एक्स जेड क्या आएगा, एक्स जेड आएगा half of 11 which is 5.5 centimetres. अब क्या बचा, वाई जेड। वाई देखो यहाँ पे इसका मिड पॉइंट है, जेड इसका मिड पॉइंट है, तो ये लाइन मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करके बना है, मतलब आप मिड पॉइंट थ्योरम यूज कर सकते हैं। वाई जेड और ए बी में क्या रिश्ता होगा, वाई जेड ए बी का हाफ होगा, किससे, मिड पॉइंट थ्योरम से। तो मैं बोलूंगा Y Z equal to half of A B, A B 5 है तो 5 का हाफ करेंगे तो आ जाएगा 2.5 सेंटीमीटर। ये डिवाइड करके आप चेक कर सकते हो रफ में, 1 इंटू नाइन नाइन हो जाएगा ना, नाइन अपॉइंट टू आप डिवाइड करके ऐसे चेक कर लेना, आपको 4.5 आएगा। वैसे ये दोनों भी आप चेक कर सकते हो कैलकुलेशन। तो हम लोगों ने मिड पॉइंट थ्योरम यूज करके ये तीनों निकाल लिया। सिंपल था ना। फर्स्ट क्वेश्चन एकदम टाइम पास पपलू दिया है ताकि आपको मिड पॉइंट थ्योरम अप्लाई करना आ जाए। ये बहुत ही सिंपल फिगर दिख रहा है, इसको और कॉम्प्लिकेट कर सकते हैं, लेकिन समझ में आना चाहिए कि मिड पॉइंट थ्योरम कब लगता है, जब दो साइड के मिड पॉइंट को ज्वाइन किया जाता है। जैसे यहाँ पे y ये वाले साइड का मिड पॉइंट है, z ये वाले साइड का मिड पॉइंट है, दोनों को ज्वाइन किया तो उसके और बेस के बीच में एक रिश्ता मिलता है, वो रिश्ता होता है मिड पॉइंट थ्योरम।
डन। अब इसको लिखेंगे कैसे एग्जाम में वो देख लेते हैं एक बार। ऐसे तो नहीं लिख सकते ना, फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे, इसमें गिवन वो सब लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने गिवन में जो इन्फॉर्मेशन क्वेश्चन में दिया था सेम टू सेम यहाँ पे लिख दिया है। फाइंड क्या करना था, X Y Y Z X Z. Solution में फर्स्ट वाला एकदम अच्छे से समझो, points X and Y, X and Y are mid points of sides. X किसका मिड पॉइंट है, ए बी का, एंड वाई किसका मिड पॉइंट है, बी सी का। ठीक है, ये गिवन है क्वेश्चन में, देखो यहाँ पे, यहाँ पे भी लिखा है मैंने। अगर ऐसा है तो मैं सीधा बोल सकता हूं कि एक्स वाई का जो लेंथ आएगा, एक्स और वाई की बात की ना हमने, तो एक्स और वाई की बात की तो एक्स और वाई को ज्वाइन करके जो लाइन बन रहा है X Y, that will be half of A C, जो उसका बेस है। कैसे पता चला, मिड पॉइंट थ्योरम। ए सी का लेंथ कितना दिया हुआ है, 9 सेंटीमीटर, तो ए सी की जगह पे 9 डाला, एंड हाफ इंटू 9 मतलब nine upon two, nine upon two check करो आपको आ जाएगा 4.5 सेंटीमीटर। यहाँ पे ए सी की जगह पे 9 लिखा तो यहाँ पे रीजन लिख देना, because A C is equal to 9 centimetre comma given, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। ओके, सिमिलरली आपने जैसे एक्स वाई फाइंड किया, आप वाई जेड भी फाइंड कर सकते हैं। वाई जेड देखो ये रहा, वाई है बी सी का मिड पॉइंट, देखो यहाँ पे वाई है बी सी का मिड पॉइंट एंड जेड किसका मिड पॉइंट है, ए सी का। अगर ऐसा है तो आप बोल सकते हो Y Z equal to half of B A. B A A B दोनों सेम होता है ना, बी ए के जगह पे आ जाएगा 5 क्योंकि लेंथ दिया हुआ है देखो बी ए का, और हाफ ऑफ 5 आ जाएगा 2.5। ओके, एंड वैसे ही आप लोग पॉइंट एक्स एंड जेड का भी फाइंड कर सकते हो, बट आपको ऐसे पूरा रीजन देकर एक्सप्लेन करना है तीनों बार। ठीक है, वीडियो पॉज करो, नोटबुक में जल्दी से कॉपी करो ये। बच्चों मैं पहले हमेशा रफ में सिखाता हूं ताकि आपको समझ में आए कि बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है। नॉर्मली क्या होता है, इतना बड़ा लेंथ ऐसे देखते हैं ना कि अरे कितना लंबा क्वेश्चन है, क्या क्या लिखना पड़ता है, पहले ही देख लेंगे तो डिफिकल्ट लगता है, इसलिए रफ में सॉल्व करते हैं, फिर उसको लिखेंगे कैसे वो भी देख लेते हैं। आ गया समझ में? चलो नेक्स्ट करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन ये दिया हुआ है और सेकेंड क्वेश्चन समझने के लिए आपको converse of mid point theorem समझना पड़ेगा। तो आपको मैंने मिड पॉइंट थ्योरम बता दिया, अब कन्वर्स देखते हैं क्या है। Converse of mid point theorem क्या बोलता है कि अगर आपको एक साइड का मिड पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है, कि ये P जो है ये AB का मिड पॉइंट है, मतलब ये टुकड़ा AP इक्वल टू ये टुकड़ा PB, एंड ये भी दिया हुआ है कि ये दोनों लाइंस, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन एक दूसरे को पैरेलल है। इसके बारे में कुछ नहीं दिया है, ये वाली साइड के बारे में कुछ नहीं दिया है, खाली ये टुकड़ा और ये टुकड़ा इक्वल है ऐसा दिया है, एंड ये वाली लाइन और ये वाली लाइन पैरेलल है। तो आप बोल सकते हो कि भाई अगर ये दोनों है तो मैं बोल सकता हूं कि AQ और QC भी इक्वल है, मतलब दूसरी साइड पे P जिसको ज्वाइन कर रहा है पॉइंट को, वो वाला पॉइंट AC का मिड पॉइंट है। ध्यान से देखो, AP equal to PB दिया हुआ है, PQ parallel to BC भी क्वेश्चन में दिया हुआ है, ये पैरेलल है ये भी हमको पता है। अगर ये चीजें दी हुई है तो आप बोल सकते हैं भाई Q भी मिड पॉइंट है, मतलब ये टुकड़ा और ये टुकड़ा इक्वल है। रीजन क्या देने का, converse of mid point theorem. Okay, आया समझ में? ट्रायंगल थोड़ा घुमा के भी देख लो ताकि उसमें भी कंफ्यूजन ना हो। अगर ट्रायंगल ऐसा दिया हुआ है और बोला है एम जो है वो इसका मिड पॉइंट है और एम एन जो है वो क्यू आर को पैरेलल है, अगर ऐसा है तो आप बोल सकते हो कि अगर ये मिड पॉइंट है और ये पैरेलल है तो ये जो पॉइंट है ये भी मिड पॉइंट होना चाहिए by converse of mid point theorem, मतलब P N is equal to N R. Similarly triangle को ऐसे बना दो, इसमें भी देखो ये वाला और ये वाला टुकड़ा इक्वल है, मतलब डी मिड पॉइंट है and D E is parallel to Y Z, question में दिया हुआ है। तो आप बोल सकते हो अगर ऐसा है तो ये जो टुकड़ा है X E is equal to E Z by converse of mid point theorem. आ गया समझ में? मिड पॉइंट थ्योरम में पहले से मिड पॉइंट दोनों साइड दिया हुआ होता था और आप क्या करते थे, ये वाली side equal to half of this and parallel. Converse of mid point में क्या दिया है कि एक साइड मिड पॉइंट है और ये जो बीच में लाइन बन रहा है वो नीचे वाले को पैरेलल है। तो रिजल्ट क्या आता है कि अगर ऐसा दिया है तो ये जो दूसरा साइड है वो दोनों भी इक्वल टुकड़ों में डिवाइड होगा। डन। चलो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। In figure 5.39 quadrilateral PQRS and quadrilateral MNRL are rectangles. Rectangles मतलब ये चारों एंगल इसके भी 90 डिग्री है और ये चारों एंगल इसके भी, ये तो सेम है 90 डिग्री है। ठीक है, रेक्टेंगल का यही है ना property. If point M is the mid point of side PR, ये जो एम है ये पी आर का मिड पॉइंट है, मतलब ये वाला टुकड़ा और ये वाला टुकड़ा इक्वल है, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। आपको क्या प्रूव करना है, S L equal to L R. देखो ये वाला S L equal to L R मतलब एल ये एस आर का मिड पॉइंट है। दिख रहा है मिड पॉइंट थ्योरम कहाँ बनेगा? अगर मैं नीचे का लाइन ज्वाइन कर दूंगा तो ये एक ट्रायंगल बन जाएगा और उसमें ये एल एम ऐसा लाइन बनेगा। कन्वर्स ऑफ मिड पॉइंट थ्योरम दिख रहा है कि ये मिड पॉइंट दिया हुआ है, अगर आप प्रूव कर देंगे कि ये एल एम और एस पी एक दूसरे को पैरेलल है, अगर आपने प्रूव कर दिया तो आपका काम हो गया, है ना। अब देखो मैं सिर्फ ये वाले ट्रायंगल को शेड कर रहा हूं ताकि आपको समझ में आए कैसे किया है। यहाँ पे देख लो, ये वाला जो ट्रायंगल है एस पी आर, जो भी उसको नाम देते हो आप, आर पी एस, वो मैंने यहाँ पे अलग से नीचे बना दिया है, ये वाला पार्ट हाइड कर दिया है और ये एल एम ऐसे बना दिया है और ये और ये इक्वल है, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। ये 90 डिग्री है, ये भी क्वेश्चन में दिया हुआ है। अच्छा यहाँ पे देख लो, जब आप सिर्फ इसको देखेंगे, ये वाली लाइन और इसको, तो ये वाला ट्रांसवर्सल है, है ना, और आपको दिख रहा है ये दोनों 90 डिग्री है। क्यों 90 डिग्री है? बिकॉज रेक्टेंगल के एंगल्स है ना, ये क्वेश्चन में दिया है, और ये इक्वल है ना 90 90। अगर एफ के अंदर एंगल्स इक्वल होते हैं, देखो ये पे एफ बन रहा है उल्टा, अगर एफ के अंदर वाले एंगल्स इक्वल होते हैं तो मैं क्या बोल सकता हूँ, चैप्टर 2 किया है ना हमने, मैं बोल सकता हूं ये एसपी और एलएम दोनों लाइन एक दूसरे को पैरेलल होगा। क्यों? करस्पॉन्डिंग एंगल्स टेस्ट।
उल्टा है, याद है, अगर ये दोनों लाइन पैरेलल होता था और ये ट्रांसवर्सल होता था तो आप बोलते थे ये एंगल और ये एंगल इक्वल। वैसे ही पैरेलल लाइन में हमने क्या सीखा था कि अगर एफ बन रहा है और उसके दोनों अंदर के एंगल्स इक्वल है, ठीक है, अगर इक्वल है मतलब ये दोनों लाइन एक दूसरे को पैरेलल है। तो हमको मिल गया कि S P is parallel to L M. Okay, तो देखो यहाँ पे हमको क्या मिल गया यहाँ पे कि L M is parallel to S P. पूरा लिख के बताना पड़ेगा लेकिन वो बाद में देखेंगे। L M parallel to S P कैसे मिला, करस्पॉन्डिंग एंगल्स टेस्ट। और ये जो पॉइंट है एम, ये तो मिड पॉइंट है, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है M is the mid point, तो ये टुकड़ा और ये टुकड़ा इक्वल है। तो अगर ये टुकड़ा और ये टुकड़ा इक्वल है और ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है, तो मैं क्या बोल सकता हूं कि एल भी इसका मिड पॉइंट है। Converse of mid point theorem में अभी सीखा था ना, एक साइड मिड पॉइंट दिया हुआ है और जो लाइन बन रही है वो नीचे वाले को पैरेलल है, तो दूसरी साइड भी मिड पॉइंट ही बनेगा। तो ये मिड पॉइंट बनेगा, तो ये और ये इक्वल हो जाएंगे, तो S L equal to L R हो गया। देखो S L equal to L R. कौन सा थ्योरम? ऐसे ही शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, एग्जाम में मत लिखना converse of mid point theorem, exam में हम नहीं लिखेंगे ऐसा, पूरा लिखेंगे। ओके, तो ये हमारा सॉल्व हो गया। सेकंड देखते हैं, L N is equal to half S Q. अब ये देखो एल एन एस क्यू, जबरदस्ती का आपको बनाना पड़ेगा ये ट्रायंगल, दिख रहा है यहाँ पे, ऐसे बना दोगे तो ये भी एक ट्रायंगल बन रहा है ना, लेकिन उसके लिए आपको कुछ और मेहनत करनी पड़ेगी। देखते हैं कैसे करते हैं। अब यहाँ पे जैसे हम लोगों ने ये छोटा ट्रायंगल ऊपर लिया था, वैसे ये नीचे वाला ट्रायंगल भी ले सकता हूं ना। देखो इधर वही लिया है, देखो आर पी क्यू, ये ऊपर का हाइड करूं क्या? ऐसे ही समझ में आ रहा है ना, हाइड करने की जरूरत नहीं है ना। तो देखो यहाँ पे ये ट्रायंगल जो है उसमें यहाँ पे ये मिड पॉइंट दिया हुआ है, ओके, और M N parallel P Q है। बताओ क्यों? सेम जैसे करस्पॉन्डिंग एंगल स्ट्रेच यहाँ पे लिया था ना, ये देखो ये एक ट्रांसवर्सल है और ये दो लाइंस हैं, उल्टा एफ बन रहा है और उसके अंदर के ये दोनों एंगल इक्वल है बिकॉज दोनों 90 डिग्री है। तो अगर एंगल ऐसे इक्वल है तो आप बोल सकते हो कि ये दोनों लाइन पैरेलल ही होना चाहिए। तो आपको M N parallel P Q मिल गया करस्पॉन्डिंग एंगल स्ट्रेस से। अब देखो अगर M N parallel P Q है और एम यहाँ पे मिड पॉइंट है, तो एम यहाँ से देखो इधर एन को ज्वाइन कर रहा है, तो एन भी मिड पॉइंट होगा। मतलब आप बोल सकते हैं N is the mid point of R Q. कैसे? Converse of mid point theorem. तो आप बोलेंगे R N equal to N Q, या फिर लिख दो N is the mid point of R Q. Reason क्या आएगा? Converse of mid point theorem. अब सिर्फ ये पूरे ट्रायंगल को देखो, यहाँ पे ये भी मिड पॉइंट बन गया है और यहाँ पे ये भी मिड पॉइंट बन गया है। समझ में आ गया ना? इधर हमने ये वाला प्रूव कर दिया और यहाँ वाले फिगर में हमने इधर का एन मिड पॉइंट प्रूव कर दिया। अब हम लोग फिर से ये ट्रायंगल में सिर्फ ये वाला पार्ट देखेंगे। ओके, देखो ये ब्लू वाला ट्रायंगल देखो, ब्लू वाले ट्रायंगल में ये एल एन इधर है, दिख रहा है, एल एन और एस क्यू के बीच में रिश्ता पूछा है, एल एन और एस क्यू। हम बोलेंगे कि भाई ये वाला जो एल है ये मिड पॉइंट है, कहां से पता चला? हम लोग ने यहाँ पे प्रूव कर दिया था S L equal to L R, मतलब एल मिड पॉइंट है। फिर हम बोलेंगे ये वाला जो पॉइंट है एन, ये भी मिड पॉइंट है, आर एन और एन क्यू भी इक्वल है, ये भी हमने प्रूव कर दिया था, तो हम बोलेंगे ये भी इक्वल है। अब सिर्फ ये ट्रायंगल को देखो, ये वाला मिड पॉइंट है इधर का और ये वाला मिड पॉइंट है इधर का, तो ये दोनों मिड पॉइंट को ज्वाइन कर रहा है ना। अगर मिड पॉइंट को ज्वाइन कर रहा है तो मैं बोल सकता हूं L N is half of S Q, जो फर्स्ट क्वेश्चन में हम लोग ने यूज किया था मिड पॉइंट थ्योरम, कन्वर्स नहीं, दोनों तरफ मिड पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है। अगर मिड पॉइंट दिया हुआ है तो आप बोल सकते हैं दोनों मिड पॉइंट को जो ज्वाइन कर रहा है line, it is half of the base. Base क्या है? एस क्यू, खत्म। रीजन लिख देने का मिड पॉइंट थ्योरम। तो एक क्वेश्चन में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था इमेजिन करना। ये एक रेक्टेंगल के अंदर दूसरा रेक्टेंगल दिया, उसमें पहले आपको ये ट्रायंगल इमेजिन करना है, फिर आपको ये वाला ट्रायंगल इमेजिन करना है, ठीक है, दोनों में converse of mid point theorem लगाना है। फिर आपको ये जो ट्रायंगल है जो दिख ही नहीं रहा, दिया ही नहीं है, ये एटलीस्ट दिया हुआ है क्वेश्चन में, ये ट्रायंगल तो दिया भी नहीं था, पर आपको वो इमेजिन करना है और फिर यहां पे मिड पॉइंट थ्योरम यूज करके फाइनल जो पूछा है वो प्रूव करना है। ओके, क्वेश्चन बहुत ही इजी है, लेकिन एकदम क्लियरली ये रेक्टेंगल के अंदर ये ट्रायंगल्स दिखते नहीं है, तो आप हो सकता है तो आप बना लीजिए, अगर नहीं बनाना है तो इमेजिन करके भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो इसका पूरा सोल्यूशन कैसे लिखेंगे, ये given to prove, video pause करके समझ लो, जो क्वेश्चन में दिया है वही मैंने लिखा है। प्रूफ क्या आएगा, सबसे पहले हम लोगों ने ये वाला ट्रायंगल लिया था, ठीक है। देखो यहाँ पे एंगल एस और एंगल एल दोनों इक्वल है 90 डिग्री। रीजन क्या लिखने का, angles of rectangle PQRS and MNRL, question में दिया हुआ है दोनों rectangles है, ठीक है। बट ये एंगल एस और एंगल एल कैसे बन रहे हैं, देखो ये एफ बन रहा है यहाँ पे, और ये वाला एंगल और ये एंगल इक्वल है और एफ बन रहा है, तो आप बोल सकते हैं कि एसपी और एलएम लाइंस है और उनके ऊपर ये जो लाइन है आरएस वो उनका ट्रांसवर्सल है, इसलिए ये एफ में ये एसपी और एलएम जो है वो आ जाएंगे पैरेलल। रीजन क्या लिखेंगे, एफ बन रहा था इसलिए करस्पॉन्डिंग एंगल्स टेस्ट। ये हमने सेकेंड चैप्टर में बहुत ही डिटेल में सीखा था, पैरेलल लाइंस चैप्टर में, ठीक है। अगर वो आ गया, उसके बाद ये वाला ट्रायंगल लिया था हमने पी आर एस, ये ट्रायंगल में एम मिड पॉइंट दिया हुआ है, ओके, एंड ये एल एम और एस पी पैरेलल ये अब भी जस्ट हमने प्रूव किया है, वो यूज करके देखो यहाँ पे in triangle P R S M is the mid point given and S P parallel L M, ये अब भी जस्ट यूज किया फ्रॉम 1। अगर ऐसा है तो जो दूसरे साइड पॉइंट है एल, एम से जो लाइन शुरू हो रहा है एल, ये एल भी इसका मिड पॉइंट है।
क्या रीजन देने का? Converse of mid point theorem. और SL equal to LR मतलब ये पार्ट हो गया सॉल्व। ठीक है, तो यहाँ पे SL equal to LR मैंने प्रूव कर दिया। ये देखो point L is the mid point of R S, converse of mid point theorem. अब सिमिलरली हम लोग ने ये वाला ट्रायंगल लिया था आर पी क्यू। आपको ये सब लिख के दिखाने की जरूरत नहीं है, आप सीधा बोल सकते हो in triangle R P Q N is the mid point of ये वाला line, N is the mid point of R Q. Okay, ये सिमिलरली क्यों लिखा? बिकॉज देखो जैसा ये ट्रायंगल बन रहा है सेम वे में ये ट्रायंगल बन रहा है, वही प्रॉपर्टीज यूज करके हम प्रूव कर देंगे कि एन मिड पॉइंट है। यहां से प्रूव किया एल, यहां से प्रूव किया एन, हो गया। अब L N equal to half S Q के लिए देखो एस क्यू यहाँ पे है, एल एन यहाँ पे है, क्या नाम बन रहा है? देखो ये वाला ट्रायंगल बन रहा है, ये ट्रायंगल का नाम है R S Q. R S Q में एल इसका मिड पॉइंट है, वो हमने यहाँ पे प्रूव किया, और एन इसका मिड पॉइंट है, वो हमने यहाँ पे प्रूव किया टू एंड थ्री में। ठीक है, अगर ऐसा है तो आप बोल सकते हो कि ये जो एल एन है it is half of S Q, mid point theorem. तो ऐसे लिखेंगे। तो मैंने आपको रफ में बताया कि ये क्वेश्चन कैसे करना है और एग्जाम में या आपके स्कूल नोटबुक में कैसे लिख के बताना है वो भी आपको बता दिया। रफ में इसलिए किया ताकि इजी लगे। इसका सोल्यूशन काफी छोटा आ रहा है ना, क्योंकि सिमिलरली किया ना, और ये आप कर सकते हैं सिमिलरली, रॉन्ग नहीं मिलेगा। टीचर को भी एक बार पूछ लेना, टीचर बोलती है करना है तो कर लो, फिर सेम जो रीजंस यहाँ पे लिखे हैं वैसे ही यहाँ पे लिखना है, खाली ट्रायंगल का नाम बदल जाएगा तो सारे पॉइंट्स बदल जाएंगे। कर लिया कॉपी नोटबुक में, आया समझ में? एक ही क्वेश्चन में हमने converse of mid point theorem भी किया एंड मिड पॉइंट थ्योरम भी किया। नेक्स्ट करते हैं, थर्ड क्वेश्चन में दिया है in figure 5.4 triangle ABC is an equilateral triangle. अगर ए बी सी Quadrilateral है मतलब ए बी, बी सी और ए सी तीनों साइड्स इक्वल आएंगे ना, Quadrilateral ट्रायंगल में सारे साइड्स इक्वल होते हैं। Points F D E are mid points of side A B B C A C, मतलब ये और ये इक्वल है, ये और ये इक्वल है, ये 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 इक्वल है, मिड पॉइंट दिया हुआ है। Show that triangle F E D is an equilateral triangle. F E D मतलब ये नीचे अंदर छोटू ट्रायंगल बन रहा है ना, उसको भी Quadrilateral प्रूव करना है। इतना टाइम पास क्वेश्चन है ना, एकदम मतलब बहुत ही ज्यादा इजी है। वीडियो पॉज करो और खुद से ट्राई करो। दिख रहा है मिड पॉइंट थ्योरम यहाँ पे अप्लाई होने वाला है। आपको ये साइड और ये साइड के बीच में रिश्ता पता है ना मिड पॉइंट थ्योरम में, और ये साइड और ये साइड और ये साइड इक्वल है, तो आप पहले इसका और इसका रिश्ता निकालो, फिर इसका और इसका निकालो, फिर इसका और इसका निकालो, एंड फिर ये तीन का जो रिश्ता है वो यूज करके आप प्रूव करो कि Quadrilateral है। वीडियो पॉज करो और खुद से ट्राई तो करो एक बार। मैं कराऊंगा पूरा सोल्यूशन, लेकिन एक बार ट्राई करना चाहिए। ऐसा जरूरी थोड़ी ना कि एग्जाम में हर एक क्वेश्चन टेक्स्ट बुक से आ गया, हो सकता है नहीं आए, और इतना ईजी क्वेश्चन है। चलो कर दो वीडियो पॉज, वेट मत करो सोल्यूशन के लिए, करो वीडियो पॉज। देखो सोल्यूशन ऐसे आया होगा, तीनों बार सेम स्टेप्स लगाए हैं अलग-अलग साइड्स के लिए। पहले बोला कि F और E mid points हैं AB और AC के, तो बोल सकते हैं F E equal to half of B C, mid point theorem. मैंने ऐसे क्यों नहीं लिखा F E parallel B C, ये भी तो दिया था, बट इसका कुछ काम नहीं है क्वेश्चन में, इसलिए हमने नहीं लिखा। जरूरी नहीं है कि दोनों चीज लिखनी है। मिड पॉइंट थ्योरम में हमारे पास दो रिजल्ट है, ये हमारे काम का है, ठीक है। साइड्स यूज करनी है ना Quadrilateral ट्रायंगल के लिए। बाद में एफ डी का देखो, F D will be equal to half of A C, same तरीके से नाम चेंज होंगे सिर्फ, and D will be equal to half of A B. But ये बी सी, ए सी और ए बी तीनों इक्वल है। क्यों इक्वल है? बिकॉज ये Quadrilateral ट्रायंगल है ना, तो उसके सारे साइड्स इक्वल होते हैं। तो अगर A B, B C, A C, देखो ये, ये, ये इक्वल, तो देखो F E will be equal to half of half of half of, तीनों चीज सेम है ना, तो उसका मतलब ये F E, F D, D E भी इक्वल हो गए ना। रीजन लिखने का 1 2 3 4। राइट हैंड साइड में देखो ना, ये, ये और ये इक्वल ही आएगा ना। अगर A B, B C, A C equal है तो उनका आधा वाला पार्ट भी एक दूसरे को इक्वल ही होगा, तो right hand side of all three is equal, तो left hand side is also equal, तो ये तीन इक्वल हो गए। तो आपको मिल गया therefore triangle F E D is an equilateral triangle. आया समझ में? सिंपल है ना? चलो जिनको आया कमेंट्स में मुझे बताओ कि आपने खुद से किया और आया। थोड़ा अलग सोल्यूशन हो सकता है बट स्टेप्स ऑलमोस्ट ऐसे ही आएंगे, ये आपको करके दिखाना ही पड़ेगा और ये भी आपको बताना ही पड़ेगा। जिनको नहीं आया टेंशन मत लो, सोल्यूशन देखो एक बार और फिर खुद से नोटबुक में कॉपी करो। नेक्स्ट करते हैं, फोर्थ क्वेश्चन दिया है, segment PD is a median of triangle PQR। PD is a median of PQR। अगर ये मीडियन है मतलब क्या है कि ये वाला टुकड़ा एंड ये वाला टुकड़ा इक्वल है, ये इंफॉर्मेशन देना है उसको। मिड पॉइंट थ्योरम यूज होगा ना कैसे दो, इसलिए उसने बोला मीडियन देते हैं। चलो चेक करते हैं इन बच्चों को पता है क्या मीडियन क्या है, नहीं तो मीडियन देख के डर जाएंगे कि अरे इसको कैसे यूज करेंगे, है ना। नेक्स्ट देखो, उसके बाद बोला है point T is the mid point of segment PD। Point T जो है it is the mid point of segment PD, मतलब ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट इक्वल है, क्वेश्चन में ही दिया है। Produced QT intersects PR at M। अच्छा ये मतलब QTM तीनों एक ही स्ट्रेट लाइन में है। Show that PM upon PR, PM upon ये पूरा PR is equal to 1 upon 3। Hint दिया है कंस्ट्रक्शन का, draw DN parallel QM। देखो ये DN जो है ये QM को पैरेलल है, आपको ड्रॉ करना है। दिख रहा है कितना इजी है, आपको सिर्फ ट्रायंगल्स इमेजिन करने और ये क्वेश्चन खत्म हो गया।
ये खुद से ट्राई करने देता बट थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा आपके लिए। चलो रफ में मैं पहले मैं बताता हूँ, फिर आपको बोलूंगा खुद से लिखने को तो ट्राई करना ही है, बट पहले मैं समझाता हूँ कि इसको सॉल्व कैसे करेंगे। ये ट्रायंगल को फिर से ड्रॉ करते हैं और ये दिख रहा है इधर ट्रायंगल, छोटू ट्रायंगल है ना, ये छोटू ट्रायंगल, इसको सॉल्व करेंगे पहले। कैसे आएगा? सिर्फ ये वाले छोटे ट्रायंगल को देखो, मैं जानबूझकर ये सब इरेज नहीं कर रहा हूं क्योंकि आपको इमेजिन तो करना ही पड़ेगा। ये ये ट्रायंगल में ये टी जो है ये पीडी का मिड पॉइंट है, क्वेश्चन में दिया हुआ है, इसलिए देखो सेम साइंस है दोनों के जगह पे। एंड ये हमने कंस्ट्रक्शन किया है DN is parallel to QM, ठीक है। अगर डीएन पूरे क्यूएम को पैरेलल है तो डीएन इसको भी पैरेलल ही होगा ना, मतलब ये इधर मिड पॉइंट है और ये वाली लाइन पैरेलल दी हुई है। दिख रहा है converse of mid point theorem? अगर ऐसा है तो मैं बोल सकता हूं कि जो दूसरी तरफ पॉइंट है ना एम, वो भी ये वाले साइड का मिड पॉइंट होगा, होगा कि नहीं? यहां पे मिड पॉइंट है और ये पैरेलल है तो मैं बोल सकता हूं ये भी मिड पॉइंट ही होना चाहिए। किसका? मिस्टेक मत करना, M is not the mid point of P R. Triangle देखने का खाली, ट्रायंगल में एम किधर है? पी एन के ऊपर, तो M is the mid point of P N. अगर एम पी एन का मिड पॉइंट है तो मैं बोल सकता हूं P M equal to M N, बोल सकता हूं ना। तो मैं बोलूंगा फर्स्ट मेरे को मिल गया P M equal to M N. कैसे मिला? Converse of mid point theorem. Exam में मत लिखना सी एम पी टी, ऐसे मत बोलना योगेश सर ने बोला है। मैं कभी शॉर्ट फॉर्म नहीं लिखता जो एक्चुअल प्रूफ लिखूंगा, ये रफ में सॉल्व कर रहे हैं हम सिर्फ। अब ये ट्रायंगल का काम हो गया, आपको एनआर भी चाहिए ना, क्योंकि देखो आंसर में पीआर चाहिए, पीआर में ये वाला पार्ट भी आता है और ये भी आता है। अब हम लोग ये वाला ट्रायंगल इमेजिन करेंगे। यहाँ पे देखो दिख रहा है ये भी एक ट्रायंगल है ना, ये ट्रायंगल को इमेजिन करो क्या मिलेगा। अब देखो यहाँ पे ये वाला ट्रायंगल, इसमें D is the mid point of this. Question में दिया है कि पीडी मीडियन है, अगर पीडी मीडियन है मतलब ये और दोनों टुकड़ा इक्वल ना, मतलब क्या D is the mid point ना, तो D is the mid point दिया हुआ है और ये डी से लाइन शुरू हो रहा है और ये बेस, ये वाले ट्रायंगल में दोनों एक दूसरे को पैरेलल, डी एन जो है वो क्यू एम को पैरेलल है, देखो हमने ही बनाया है वो, ओके। तो अगर ये पैरेलल है और इधर एक साइड पे मिड पॉइंट है तो दूसरे साइड भी मिड पॉइंट्स ही बनेंगे, यही बोलता है ना converse of mid point theorem. Triangle उल्टा हो गया मतलब ऐसा नहीं कि नहीं इंप्लीमेंट होगा। मैंने आपको जब converse of mid point theorem सिखाया तब उल्टा ट्रायंगल करके भी सिखाया था कि सेम आता है। तो अगर एक साइड मिड पॉइंट तो दूसरे साइड भी मिड पॉइंट, तो मैं क्या बोल सकता हूं कि M N will be equal to N R.
आएगा ना? तो हम बोल सकते हैं M N will be equal to N R. कैसे मिला? Converse of mid point theorem. कितना अच्छा होता ना कि हम दो लाइन में ही सोल्यूशन लिख देते। अब देखो यहाँ पे भी एम एन है, यहाँ पे भी एम एन है, दोनों एम एन को इक्वल है ना, मतलब ये दोनों भी एक दूसरे को इक्वल है। तो मैं बोल सकता हूँ P M equal to M N equal to N R, तीनों एक दूसरे को इक्वल है। ओके, अब देखते हैं टू प्रूव क्या बोला है, P M upon P R equal to one upon three. ये यहां तक समझ गया ना, उसके बाद वो वाला पार्ट बहुत ईजी है। ये समझ में आ गया, पहले ये छोटू ट्रायंगल लिया, फिर ये नीचे वाला छोटू ट्रायंगल लिया। ओके, अब ये मैं एक्चुअल क्वेश्चन में आपको बताता हूं कि ये यूज करके हमको ये कैसे मिलेगा। आया समझ में छोटू ट्रायंगल? चलो एक्चुअल क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे एग्जाम में, गिवन वगैरह कैसे लिखेंगे। PD is the median of triangle PQR दिया हुआ है, T is the midpoint of segment PD ये भी दिया हुआ है, and QTM straight line में, ये जो लिखा है ना QT intersects PR at M, ये स्ट्रेट लाइन में है। ये लिखना जरूरी होता है, नहीं लिखेंगे तो भी शायद आपके मार्क्स नहीं कटेंगे, लेकिन लिख दो। To prove PM upon PR is equal to one upon three. Construction याद है हम लोग लिखते थे, तो हिंट में उसने कंस्ट्रक्शन दिया है, draw D N parallel Q M, तो हम लोग ने कंस्ट्रक्शन कर दिया है यहाँ पे। ओके, तो प्रूफ में पहले क्या आएगा, पहले पी डी एन ये वाला ट्रायंगल लिया था और इससे मैंने क्या प्रूव किया, P M equal to M N. लिखना कैसे, अभी हम लोग ने तीन क्वेश्चंस लिख लिए तो आपको पता है कि ये सब रीजन देना पड़ेगा। फिर मैंने ये वाला ट्रायंगल लिया, देखो इधर वाला, ये क्यू एम आर, ये वाले ट्रायंगल में क्या किया हमने, इसके और इसके बीच में रिश्ता पता था तो M N equal to N R यहाँ से आ गया। अब देख लो P M equal to M N, N R equal to M N, तो ये तीनों एक दूसरे को इक्वल हो गए, ये हमने यहाँ पे लिख दिया। ठीक है, ये मैंने आपको रफ में यहाँ तक एक्सप्लेन कर दिया था। अब ये यूज करके ये टू प्रूफ जो दिया है वो करना है। देखो एक बार कैसे आएगा, P M upon P R का वैल्यू पूछा है, वन अपॉन थ्री लाना है राइट साइड में। देखो यहाँ पे पी एम को पी एम रहने दिया, पी आर को मैंने क्या लिखा, पी आर जो है ऐसे है, पी आर को लिख सकता हूँ P M plus M N plus N R, पूरा एक ही स्ट्रेट लाइन है तो उसको तीन टुकड़ों में लिख सकता हूँ ना पी आर को। तो पी आर को मैंने लिखा P M plus M N plus N R, P R को लिखा P M plus M N plus N R, but ये तीनों इक्वल है। ठीक है, यहाँ पे दिख रहा है ऊपर पी एम है, तो मैं यहाँ पे इसके जगह पे पी एम तो पी एम ही है, एम एन के जगह पे पी एम लिख सकता हूँ क्या, लिख सकता हूँ बिकॉज इक्वल है। एन आर के जगह पे पी एम लिख सकता हूँ क्या, लिख सकता हूँ बिकॉज वो भी इक्वल है पी एम को, तो दोनों के जगह मैंने पी एम लिख दिया और आंसर में लिखा फ्रॉम फोर रीजन में P M plus P M plus P M क्या हो जाएगा, one P M plus one P M plus one P M, three P M हो जाएगा ना। एंड ऊपर पी एम था, पी एम को खाली वन पी एम लिख सकता हूँ ना, कुछ नहीं मतलब। अब देखो यहाँ पे ये पी एम और ये पी एम ऊपर वाला कैंसिल हो गया एक दूसरे के साथ, सेम क्वांटिटी है ना, बचा क्या वन अपॉन थ्री। यही तो प्रूव करना था, तो लिख दिया हेंस कॉमा प्रूफ।
है ना मस्त। इसका वैल्यू निकालने के लिए हमने पी आर को पी एम के टर्म्स में लिखा, क्योंकि पी एम कैंसिल होगा तो ही तो राइट साइड में नंबर आएगा ना वन अपॉन थ्री। आया समझ में? तो ये हो गया हमारा प्रूफ। देख लो एक बार पूरा सोल्यूशन। ये लिखने में टेंशन नहीं होना चाहिए। इन ट्रायंगल पी डी एन पहले ये ट्रायंगल लिया और ये प्रूव कर दिया, फिर ये वाला क्यू एम आर ट्रायंगल लिया और ये वाला प्रूव कर दिया, फिर दोनों को मिला के मुझे ये वाला पार्ट मिला एंड वो वाला पार्ट यूज करके मैंने जो प्रूव करना था वो प्रूव कर दिया। कॉपी कर लो नोटबुक में। कुछ बच्चे कमेंट्स में पूछेंगे सर ये लाइन बनाएंगे तो चलेगा, चलना चाहिए, line end to end join मत कर देना, क्योंकि जनरली क्वेश्चन खत्म होता है तब हम लोग end to end line join करते हैं। ये लाइन मैंने क्यों बनाया, ताकि समझ में आए कि ये एक पार्ट, सेकंड पार्ट, ये दोनों पार्ट को कंबाइन करके ये थर्ड वाला पार्ट, फिर थर्ड वाला पार्ट यूज करके फोर्थ वाला पार्ट। नहीं बनाएंगे तो भी चलेगा, लाइंस नहीं बनाएंगे बीच में तो भी चलेगा। कंस्ट्रक्शन लिखना मत भूलना। कर लिया कॉपी नोटबुक में, आया समझ में? दो थ्योरम किए हमने, mid point theorem and converse of mid point theorem, दोनों यूज किए हैं। डन। तो बच्चों आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। आज के लेक्चर में मैंने आपको Practice Set 5.5 का Question 1 कराया, 2 कराया, 3 कराया एंड 4 कराया, एंड इसी के साथ हमारा Practice Set 5.5 हो गया खत्म। दो थ्योरम यूज किए थे इसमें, दोनों थ्योरम के रिजल्ट्स अच्छे से समझ लो एंड अप्लाई करना सीख लो। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, दोस्तों के साथ लिंक शेयर कर सकते हो ताकि उनको भी ये Practice Set 5.5 अच्छे से समझ में आ जाए। अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो, कर लो सब्सक्राइब, क्योंकि हम लोग ऐसे ही हर एक प्रैक्टिस सेट का हर एक क्वेश्चन डिटेल में सॉल्व करेंगे। कमेंट्स में मुझे बताओ अगर खुद से सॉल्व किया है कि I solve it on my own. आप जब भी लिखते हो कमेंट्स में कि आपने खुद से सॉल्व किया है, मुझे पढ़ के बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि मुझे पता चलता है कि मैं जो इतना मेहनत कर रहा हूँ ना आपको हर एक लेक्चर देने में, हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन बताने में, वो फेल नहीं हो रही मेहनत, वो मेहनत कहीं तो काम आ रही है और कोई बच्चे खुद से सॉल्व करके टॉपिक समझ रहे हैं। ठीक है, और लेक्चर अच्छा लगा तो कमेंट में बता भी सकते हो कि लेक्चर अच्छा लगा। Thank you so much for watching this video.